नमस्कार मैं हूँ साहित्य सरकार हावराविस्ट बेंगॉल से मैं पहली बार एमाजन सेलर बना 2020 में पैंडेमिक शेशन में उस टाइप कुछ पता नहीं था कैसे सेल करते हैं कैसे एमाजन में बिसनिस बनाते हैं तो कुछ पता ना होने के वजए से वहाँ पे कुछ सेल भी नहीं मिला मैं कोशिश करता रहा लेकिन सेल कभी होता था कभी नहीं होता था से रिटर्ण जादा होता था नॉन ब्रेंड प्रोडक्ट के लिए के ओपर डील करता था इसलिए मुझे सेल नहीं मिला तो 2022 में मैं पहली बार प्रोसिंग एडूकेशन और अमर्टी के बारे में मुझे पता चला तो मैं वेवनर जोईन किया था कुछ सेखने के लिए तो वह फरिये मुझे पता चला कि में बिस्नेश भी हम बना सकते हैं तो जब वेवनर हो रहा था तब मुझे लगा कि मैं यहां जॉइन कर सकता हूं तो मैं सेर के सा да जुड गया और देरे देरे मुझे तिन महाई ने का जो ट्रेनिंग पिरियुड था दिरे दिरे मुझे पता चला कैसे डीटा को देखके हम एक प्रोडक्ट को रिसर्च कर सकते हैं, उसके बारे में पता कर सकते हैं कि इस प्रोडक्ट के उपर हम बिसनिस खड़ा कर सकते हैं। कैसे प्रोड़क्ट रिसार्च करते हैं, कैसे ब्रैंड को अप्रोच करते हैं, कैसे बाइबॉक्स क्रिएट करते हैं, उसका डिटेलिंग मुझे उस ट्रेनिंग पिरेड में मिला मैं कुछ टेकनिकल इस्यूस के बादे वज़ाए से जंगल स्काउट ले नहीं पाया तो सहर ने मुझे एडवाइस किया कि साहित तुम टेंचन मतलो, मेरे पास जंगल स्काउट का डेटा है, तुमें जितना चाहिए हम दे देंगे और आगे चलके यह जंगल स्काउट का डेटा तुमें लागेगा भी नहीं, क्योंकि यह सिर्फ पहली बार एक बार लगता है कौन सा प्रोड़क्ट के ओपर तुम काम करना चाहते हो, यह एक बार सिलेक्ट करने लेने के लिए जंगल स्काउट का डेटा चाहिए, उसके ब मैं इस जार्नी के दोड़ा प्रोसिंग एडूकेशन टीम और सार आमारवेदी ने मुझे बहुत सापोट किया, उन्होंने जो भी मांगा, जो भी डेटा मांगा, जो भी सापोट चाहिए था, उन्होंने मुझे प्रोड़किये पूरे और उसके ऊपर, उन्ही का सर के पास एक पैटर्ण है, एक चार्ट होता है, जो सौ ब्रेंड को रीच करने के लिए एक चार्ट होता है, तो मैं कोशिश किया, उनको मेल किया, उसको फोन किया, सैट से मैं सिखा कि कैसे ब्रेंड से बात करते हैं, कैसे उनसे लॉंग टर्म रिलिशन्शिप बनाया, रखना जरू जो भी मिले उनके साथ बात किया अभी जो result मैं दिख रहा हूँ मेरे finance में, मेरे economy में personal finance में जो भी development हुआ है वो सारे स्रेय और धन्यवाद जाता है Processing Education Team और सहराव और विदी जी को इसके उपर मैं तो सोचता हूँ कि अगर मैं कभी यहां नहीं जोइन करता या सहर से मुलाकत कर भी होता नहीं तो यह दिल मुझे आज देखना नहीं पड़ता तो मैं सचे दिल से सहरा मर्वेदी और पूरा Processing Education Team को धन्यवाद जानाता हूँ थैंक्यू